क्या आर्चीज में सुहाना खान की परफॉर्मेंस ने शाहरुख खान को डरा दिया है? क्या इसीलिए अपनी बेटी के साथ ही फिल्म करने से मना कर दिया किंग खान ने? वेल, हमें पता चला है कि शाहरुख खान ने अपनी आने वाली फिल्म द किंग को पोस्टपोन करवा दिया है। वही फिल्म जिसमें किंग खान अपनी बेटी के साथ नजर आने वाले थे और ये रोल सुहाना के लिए बड़ा होता क्योंकि इससे सब कुछ मिलता, from fame to name. But शायद अब ये होने से रहा। शाहरुख खान के लिए 2023 काफी इंपॉर्टेंट रहा, जहां एक तरफ उनकी थ्री फिल्म्स रिलीज हुई तो दूसरी तरफ उनकी बेटी सुहाना खान का डेब्यू हुआ विद जोया अख्तर की फिल्म द आर्चीज। शाहरुख खान की तीनों फिल्मों ने रिकॉर्ड तोड़ दिए और शाहरुख खान के लिए ये साल किसी सपने से कम ना रहा था। But on the other hand Shahrukh Khan की बेटी सुहाना का डेब्यू उनके सारे परफॉर्मेंसेस मिलाकर भी ज्यादा धुआंधार रहा एज आर्चीज में उनकी एक्टिंग जिसने देखी उन्होंने प्रेज किया खुद को for resisting from turning mad. यार मतलब क्या थी आर्चीज, जहां एक तरफ क्या हो रहा है और कौन एक्ट कर रहा है, वैसे तो कोशिश सब कर रहे थे बट हो नहीं रहा था। और अब आर्चीज के पहले और थोड़े बाद तक न्यूज थी कि सुहाना खान की नेक्स्ट फिल्म होने वाली है with her father Shahrukh Khan, वो भी एक एक्शन थ्रिलर डायरेक्टेड बाय कहानी के डायरेक्टर सुजॉय घोष। और तो और इस एक्शन थ्रिलर के लिए शाहरुख खान और सिद्धार्थ आनंद कोलैब करने वाले थे, serving as producers as well. और ये काफी बड़ा प्रोजेक्ट था जिसमें शाहरुख खान और सुहाना खान भी होने वाले थे। बट अब पता चला है कि मूवी ही शेल्फ हो गई है। बात करें मूवी पोस्टपोन होने के रीजन पर तो कोई स्पेसिफिक रीजन नहीं बताया गया है, but according to reports reason Suhana ही है। एंड सुहाना को एडवाइस किया गया है कि she needs to explore more independently as an actor. And इस पर शाहरुख खान खुद भी एग्री कर रहे हैं। Well according to the same report Shahrukh Khan start से ही ईगर थे to make the film with his daughter, लेकिन अब उन्होंने ही चेंज करके इस पूरे प्लान को ऑन होल्ड पर रखने का डिसीजन ले लिया है। अब सुहाना खान की ऑन पॉइंट परफॉर्मेंस के बाद किसी का भी चेंज ऑफ माइंड हो सकता है, क्योंकि आर्चीज जैसी main cast performance Suhana, Agastya और खुशी को देखकर हम एक्चुअली क्वेश्चन कर रहे थे on our job and why we were watching it. Well guys, अब शाहरुख खान का ये डिसीजन एक्चुअली अच्छा है, कॉज अगर सुहाना एक्चुअली एक्टिंग में स्टडी कराई है फ्रॉम अब्रॉड तो शायद थोड़े प्रोजेक्ट्स में एक्ट कर थोड़ा सेटल डाउन हो एंड फिर शाहरुख खान के साथ एक्ट कर रादर डायरेक्टली अपने डैड के साथ काम करना एंड आर्चीज के बाद और ट्रोल होना। अब देखते हैं एक्शन थ्रिलर नहीं तो और कौन सी फिल्म करेंगे सुहाना एंड हमारे किंग खान भी किस प्रोजेक्ट को नेक्स्ट चूज करते हैं वो भी देखना इंटरेस्टिंग होगा। वेल आपके इस पर क्या है व्यूज हमें नीचे कमेंट सेक्शन पर जरूर बताएं and for more celebrity updates do follow our page.